नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? विजया एकादशी का बहुत सारी शुभकामनाएं। विजया एकादशी 6 और 7 दोनों तारीख मनाया जा रहा है। जो गृहस्थ लोग हैं वो 6 तारीख को मनाएंगे और जो वैष्णव संप्रदाय है, साधु संत लोग हैं, वो 7 तारीख को मनाएंगे। विजया एकादशी हमें विजय की प्राप्ति करवाते हैं, इसीलिए इस एकादशी को सभी को करना चाहिए। व्रत अगर नहीं रख पाते हैं तो पूजा आप अवश्य करिए। तो देखिए पूजा का विधि देख लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें एक कलश को तैयार करना होता है। कलश पूजा इस पूजा में इस एकादशी की व्रत में आवश्यक होता है। कलश के ऊपर आप स्वास्तिक बना लीजिएगा चंदन से। और देखिए यहाँ पे मैंने एक पटला रेडी किया है, उसके ऊपर मैंने यहाँ पे पीला कपड़ा बिछाया है और एकादशी का जो भी नियम है मैंने आप लोगों को बहुत बार बताया है, उस नियम के अनुसार आप तैयार हो जाइए। इसके बाद देखिए सप्त धान लेना पड़ता है। आप चावल मत लीजिएगा, धान जो सप्त धान चावल छोड़ के बाकी चीज़ों को ले सकते हैं। और सप्त धान का एक आसन बनाना होता है। थोड़ी सी तिल की यहाँ पे मैंने आसन लगा दिया, क्योंकि एकादशी के दिन तिल की व्यवहार करना भी बहुत अच्छा माना जाता है। इसके बाद जो प्लेट में हमने सप्तधान लिया उस प्लेट को हम रखेंगे और उसके ऊपर जो कलश हमने तैयार किया उस कलश को रखेंगे। कलश को इस तरह से रखने के बाद जल से आप इनको भर दीजिएगा और साथ-साथ में कलश कभी भी खाली नहीं रखा जाता है, इसीलिए गले में कंठी में कल, कलश का जो कंठी है उसमें आपको बांधना है कलावा। इसके बाद धीरे-धीरे आप जल से पूर्ण कलश को भर दीजिएगा। कलश में आप थोड़ी सी तिल, थोड़ी सी फूल, थोड़ा सा हल्दी, कुमकुम, 1 रुपया का एक सिक्का, थोड़ा सा फूल इत्यादि डालिए। जैसे कलश में हम सामान डालते हैं इस पर ऐसे ही करना है, बस हमें चावल का व्यवहार एकदम भी नहीं करनी है। इसके बाद देखिए पंच पल्लव से कलश को सजाया जाता है। तो आपके पास 5 आम के पत्ते या अशोक के पत्ते हैं तो आप उनसे सजा सकते हैं। और 5 अलग अलग देव वृक्ष के पत्ते भी आपको मिल जाता है तो बहुत शुभ माना जाता है, तो आप अलग अलग 5 देव वृक्ष के पत्ते भी लगा सकते हैं। इसके ऊपर देखिए जौ का एक पूर्ण पात्र रखा जाता है। ये पूर्ण पात्र के ऊपर भगवान श्री विष्णु नारायण को विराजमान किया जाता है। ठीक है, तो कलश को हमने तैयार कर लिया। इसके बाद हम दिया को तैयार कर लेंगे। दिया को प्रज्वलित करेंगे। ओम भगवते वासुदेवाय नमः। जब भी आप जो भी पूजा करेंगे उन्हीं का नाम लेते हुए दिया को प्रज्वलित करना चाहिए। दिया हमारे पूजा का साक्षी होता है। दिया प्रज्वलित होने के बाद हम पूजा की शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे दिया को हमने पूजा कर लेंगे, थोड़ी सी फूल चढ़ा देंगे, थोड़ी सी तिल चढ़ाएंगे, टीका करेंगे हल्दी से, कुमकुम से, और अग्निदेव को आह्वान करते हुए कहेंगे कि हम ये आपका नाम कहिए, अपना जो जहाँ से आप पूजा कर रहे हैं, जो संकल्प से पूजा कर रहे हैं, हाथ में एक फूल लेके ये सब कहते हुए भगवान को आह्वान करें कि हे भगवान, आप सभी मेरे पूजा में आइए, मैं इस पूजा को करने वाले हूँ या करने वाला हूँ, आप मेरे पूजा को सार्थक बनाने में मुझे मदद करें, मुझे आशीर्वाद करें। ठीक है, मन ही मन आपको जस्ट एक संकल्प बोलते हैं इसको, एक ऐसा भगवान को आर्जी करके फिर पूजा शुरू करना चाहिए। इसके बाद देखिए एक थाल ले लिया मैंने, इसके ऊपर चंदन से स्वास्तिक बनाया है और भगवान श्री रामचंद्र की फुल दरबार जो होता है ना, रामचंद्र के दरबार, उनको स्थापित कीजिएगा अगर आपके पास है तो, और भगवान श्री विष्णु नारायण की पूजा इस दिन होती है तो उनको स्थापित कीजिएगा। राम दरबार को इसीलिए आज पूजा जाता है क्योंकि श्री रामचंद्र जी विजया एकादशी की व्रत करके विजय प्राप्त किए थे लंका के ऊपर। ठीक है, लंका में विजय प्राप्ति हुई थी उनको और इसीलिए भगवान श्री रामचंद्र जी की पूजन भी आज करना बहुत महत्वपूर्ण होता है। इसके बाद देखिए सभी भगवान के विग्रह को हम पहले जल से स्नान कराएंगे। जल में आप चाहे तो चंदन मिला सकते हैं, आप चाहे तो इत्र मिला सकते हैं। और जैसे नारायण जी का स्नान कराए तो ओम नमो नारायणाय नमो, ओम भगवते वासुदेवाय नमो। श्री रामचंद्र जी को स्नान कराते वक्त उनके नाम लेके फिर जय श्री राम जय श्री राम करके आपको स्नान कराना है। तो एक बार हमने जल से स्नान कराया, फिर कच्चे दूध से स्नान कराया, उसके बाद फिर से शुद्धिकरण जल से स्नान कराया। तो इस तरह से कम से कम आप तीन बार तो आपको स्नान कराना ही है। और दूध की जगह आप पंचामृत का अगर यूज़ करते हैं तो वो कहते हैं कि सभी प्रकार की इच्छाओं को पूर्ण करती है। इसके बाद भगवान को अच्छी तरह से अंग पोषण कर देंगे, यानी कि कोई अच्छा टॉवल ले लेंगे जो भगवान के काम पे ही यूज़ होता है। घर के चीज़ों में यूज़ होने वाली कपड़े कभी भी भगवान की पूजा में यूज़ नहीं करना चाहिए, ना ही होता है। अच्छे से आप अंग पोषण कीजिएगा। और ये जो दूध और जल है, आप चाहे तो इससे चाय वगैरह बना सकते हैं, आप चाहे तो इसको चरणामृत के हिसाब से बांट सकते हैं लोगों को प्रसाद स्वरूप, या तुलसी में आप डाल सकते हैं। तो ध्यान रखिए तुलसी में बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि तुलसी में थोड़ा सा डालने से ही हो जाता है, ज़्यादा डालेंगे तो तुलसी को हानि पहुंचती है। इसके बाद देखिए मैं रामचंद्र जी की जो राम दरबार है मेरे पास, उनको मैंने विराजमान कर दिया है फूलों की आसन देके, और जौ के ऊपर हमने विराजमान किया भगवान श्री विष्णु नारायण को। शास्त्रानुसार इन इस पूजा को इसी तरह से किया जाता है। एक कलश स्थापना करके भगवान श्री विष्णु नारायण की मूर्ति को विराजमान करके पूजन की जाती है। मूर्ति सोना, चांदी, पीतल इत्यादि शुद्ध धातु के होनी चाहिए। इस पूजा में कलश के ऊपर फोटो नहीं रखा जाता है, इस बात का ध्यान रखें। हमारे गोपाल जी भी आ गए हैं और गोपाल जी जो एकादशी की पूजा आप करेंगे, अगर आपके घर में गोपाल जी है तो आप उनको ज़रूर पूजा में शामिल कीजिएगा। इसके बाद सभी भगवान को हम वस्त्र स्वरूप कलावा चढ़ाएंगे और गोपाल जी को हमने पहले ही स्नान आदि करा के और उनको वस्त्र पहना के तैयार करके रखा है। भगवान श्री विष्णु नारायण को पीला जनेऊ चढ़ाइए। अगर आपके पास और भी जनेऊ है तो आप राम दरबार को भी जनेऊ चढ़ा सकते हैं। श्री रामचंद्र जी को, भरता लक्ष्मण, भगवान हनुमान जी को, सभी को आपको जनेऊ चढ़ाना चाहिए। इसके बाद देखिए सभी को हम अष्टगंधा से तिलक कर देंगे। तो माता सीता को आपको रोली से या सिंदूर से टीका करना चाहिए और बाकी सभी भगवान को, देवताओं को जो है ना अष्टगंधा चंदन से टीका किया जाता है। आप चाहे तो इस दिन भगवान श्री विष्णु नारायण को हल्दी की टीका कर सकते हैं। इससे बृहस्पति बहुत स्ट्रांग होता है और काफ़ी अच्छा माना जाता है। जो कलश आपने स्थापन किया है उनका भी टीकाकरण होती है। अच्छा, इस पूजा में कलश का और भगवान श्री विष्णु नारायण का मूर्ति का दान करने का विधान है, लेकिन हम घर की मंदिर में जो पूजा करते हैं तो हम इनकी दान नहीं करते हैं। आप चाहे तो मिट्टी की कलश व्यवहार कर सकते हैं और मिट्टी के कलश की दान कर सकते हैं। और अगर आपको तांबा, पीतल, कांसा का कलश का दान करना है तो आप नया कलश लीजिएगा, पुराना कलश का दान नहीं होती है। इसके बाद देखिए सभी भगवान को हम फूल चढ़ा देंगे और ओम भगवते वासुदेवाय नमः ऐसे बोलते बोलते फूल चढ़ाते हैं। थोड़ी सी फूल में हम गुलाल लगाएंगे क्योंकि ये फागुन की महीना चल रहा है, तो इस फागुन के महीने में जो भी पूजा अर्चना होता है उसमें भगवान को गुलाल अर्पण जरूर किया जाता है। उसके बाद देखिए थोड़ी सी हम तिल चढ़ाएंगे। एकादशी की पूजा में तिल की व्यवहार विशेष माना जाता है, इसीलिए हमेशा ही एकादशी की पूजा में ज़्यादा से ज़्यादा तिल की व्यवहार करें। अगर आप हवन भी कर रहे हैं तो आप तिल से हवन कर सकते हैं। फिर भगवान माता सीता को हम लाल फूल, गुलाब फूल अगर आपके पास है तो चढ़ाइए। माँ जो होते हैं, देवी जो होते हैं, उनको लाल फूल बहुत प्रिय होते हैं। माता लक्ष्मी, माँ दुर्गा, माता सीता, सभी को आप लाल फूल चढ़ा सकते हैं। बाकी भगवान को हम पीला फूल चढ़ाएंगे क्योंकि श्री विष्णु नारायण का जो भी स्वरूप आप आज पूजा कर रहे हैं तो उन सभी को पीला रंग बहुत प्रिय होता है, तो हम सभी को पीला फूल चढ़ाए। फलाहारी भोग होता है इस समय चढ़ाया जाता है। ध्यान रखें अन्न का ना सेवन किया जाता है, ना भोग चढ़ाया जाता है, ना दान किया जाता है। तो आप जो है ना इस समय चावल का व्यवहार बिल्कुल ना करें और दूध से बना हुआ कोई मिठाई आप भोग में चढ़ा सकते हैं, पीला लड्डू की भोग चढ़ा सकते हैं, फल की भोग चढ़ा सकते हैं, कोई भी ड्राई फ्रूट्स और बेर जो आती है इसमें सीजनल फल वगैरह का भोग चढ़ा सकते हैं। भोग चढ़ाने के बाद आपको एक ग्लास या एक लोटा जल जरूर चढ़ानी है और इसके बाद आप एकादशी महात्म्यम जरूर पढ़ लीजिए या सुन लीजिए। हाथ में एक फूल ले लीजिए और उसमें थोड़ी सी जल और तिल ले लीजिए और फिर एकादशी महात्म्यम की जो महत्व कथा है उस कथा को जरूर पढ़ लीजिए। कथा पढ़ने के बाद आप बुक को वापस रख दीजिएगा, जो अपने चौकी में जहाँ पर भी पूजा किया है वहीं पे रख दीजिए। फूल को भी आप बुक के सामने ही छोड़ दीजिएगा।
तो इसीलिए कथा पढ़ने के बाद इसके बाद हम आरती कर लेंगे। आरती सबसे लास्ट में होती है, इस बात का ध्यान रखें। आपको आरती में जो भी आरती आती है आप गा सकते हैं, कहीं से पढ़ सकते हैं या कहीं से सुन सकते हैं। आरती होने के बाद थोड़ी सी हाथ में जल लेंगे और तीन बार ऐसे वार लेंगे, भूमि पे जल छोड़ देंगे, आरती की आचमन कर लेंगे। थोड़ी सी दक्षिणा आपको ज़रूर रख लेनी चाहिए। द्वादशी के दिन थोड़ी सी दान पुण्य करने के बाद ही हम लोग पारण करते हैं। और अगर दान के लिए लोग तुरंत नहीं मिलते हैं तो दान के लिए पैसे वगैरह अलग से निकाल के रखते हैं और उसके बाद हम पारण करते हैं। तो इसीलिए थोड़ा सा दक्षिणा आपको एकादशी के दिन ही भगवान को चढ़ा देना चाहिए, जो अगले दिन आप दान करेंगे। इसी तरह से देखिए, बहुत ही सरल विधि से आप पूजा कर सकते हैं विजया एकादशी की। जो भी स्टूडेंट पढ़ाई कर रहे हैं, नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं या संघर्ष है जीवन में, जो भी संघर्ष है आपका, उसमें विजय प्राप्ति के लिए आपको इस व्रत को जरूर करना चाहिए। एकादशी का अगर व्रत नहीं कर पाते हैं तो कोई बात नहीं, आप इसी तरह से पूजन कर सकते हैं। उस दिन अन्न ग्रहण मत कीजिएगा, किसी को भी कटु शब्द नहीं कहना है। आप जिस बारे में भी पूजन कर रहे हैं उस बात का संकल्प लेके पूजा शुरू कीजिएगा और चौकी आपको अगले दिन द्वादशी के दिन हटानी है, ठीक है। तो कुछ छोटे-छोटे नियम को मानते हुए आप इस पूजन को कर सकते हैं। बच्चों से पूजा जरूर करवाइएगा, लड्डू गोपाल जी है तो उनकी पूजा भी कर सकते हैं। अगर आपके पास विष्णु जी नहीं है, खाली लड्डू गोपाल जी है, तो उनकी पूजन आप कैसे करेंगे, इसके भी वीडियो चैनल पर आ गई है, तो आप चाहे तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। बहुत ही प्यारी सी वीडियो है। मिलती हूँ एक और नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी लोगों को हरे कृष्णा, राधे राधे, बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।